जील में पानी बरसता है हमारे देश में, खेत पानी को तरसता है हमारे देश में, जिन्दगी का हाल खसता है हमारे देश में, दूद महंगा खून ससता है हमारे देश में देश ये कैसा बनाया आपने, लूट कर पैसा बनाया आपने, देखिये जलते दिये भी बुझ गए, अजब दीपक राग गाया आपने, भाजपा शासित राज्जों के बुल्डोजर ना सिर्फ लोगों के घरों को उजाड रहे हैं बलकि कुचल रहे हैं लोगतंत्र को, सालतों के मेयार को, उन्हें ये क्यों नहीं दिखता, कि राज्जों में बैठे हुए उनके नुमाइंदे, लोगों के सरों की छटें उजाड रहे हैं, ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हूं, हमें ऐसा करो साहब, पुराने दिने लोटा दो, तुम्हार फाइलों में गाउं का मौसम गुलाबी है, मगर ये आंकडे जूटे हैं, ये दावा किताबी है, मैम, प्रधान मंत्री जी की सेकड़ों बार थपतपाई गई मेज के बीच, अंतरिम बजट पेश किया गया और बड़े-बड़े दावे किये गए, देश ये कैसा बनाया आ आपने, देखिये जलते दिये भी बुझ गए, अजब दीपकराग गाया आपने, मैम, पूरा सदन अमरित काल के बजट की चर्चा कर रहा है, मैं तो गरीबों की रोटी और दाल के बजट की चर्चा करूँगा, तुम्हारी फाइलों में गाउं का मौसम गुलाबी है, मग इसमें गरीबों के लिए कुछ है ही नहीं, नौकरी मांगने वाले नوجवानों पर लाठियां बरसाने वालों, आपने इस बजट में युवाहों को क्या दिया? आपने पुरानी पेंशन बहाली की मांग करने वालों को क्या दिया सालों से अपने लिए छट तलाश रहे लोगों को आपने इस बजट में क्या दिया और फिर आपको पूरी उमीद है कि पूरा देश आपके इस किये गए पेश किये गए, बजट पे लहा लोट हो जाए, तालियां पीटे, मंगल गान गाए, कैसे संभो है, मैं सदन में खड़ा हो करके इस बजट पे चरचा करते हुए कहना चाहता हूँ, कि इस बजट में फुटपात पर रहने वाले, छपरों में रहने वाले, जुग्डियों में रहने वालों के लिए क्या है उनके लिए क्या है जो प्रधान मंतरी के किये गए वाइदों की बाट जो हो रहे हैं हर साल फरवरी की खुबसूरत सुबह और सजी हुई संसत से बरसते हुए जूटे वाइदों की जवाब दे ही कौन ते करेगा कौन बताएगा कि 2022 में प्रधान मंतरी जी जो सब को पक्का मकान देने वाला वाइदा किये थे उसका क्या हुआ लोगों के सरों पर च्छत देने वाले प्रधान मंतरी जी के जुमलों से अलग उन्हें ये क्यों नहीं दिखता के राज्जों में बैठे हुए उनके नुमाइंदे लोगों के सरों की छटें उजाड रहे हैं उत्तर प्रदेश हो आसम हो जम्मू कश्मीर हो मद्ध प्रदेश हो भाजपा शासित राज्जों के बुल्डोजर ना सिर्फ लोगों के घरों को उजाड रहे हैं बलकि कुचल रहे हैं लोकतंत्र को, संविधान को, अदालतों के मेयार को मैम, मैं आंकड़ों की बाजी गरी से अलग हट करके इस बजट पर एक बात कहना चाहता हूँ आंकड़े तो ऐसे हैं इस बजट के, यह कह रहे हैं चार करोण, बित्त मंत्री जी तीन करोण कहते हैं, प्रधान मंत्री जी चार करोण कहते हैं पहले तो आप इस जूट में ही आपस में ही सलट लीजे के चार करोण सही है या तीन करोण सही है मैं आकड़े तो ऐसे हैं इस बजट के मैं कि जो सुने वो बस पत्राई आँखे लेकर किंग कर्टब बे भी मूड हो जाए लेकिन जील में पानी बरसता है हमारे देश में जील में पानी बरसता है हमारे देश में खेत पानी को तरसता है हमारे देश में जिन्दगी का हाल खसता है हमारे देश में, दूद महंगा खून सस्ता है हमारे देश में, मैं, रोजगार, महंगाई, किसान, मनरेगा, पेट्रोल डीजल के दाम, गैस सिलेंडर के दाम, फसलों की, MSP की गारंटी, इन सब जन सरोकार की बातों से, इस बजट का कोई लेना दे मैं, मैं तो कहना चाहता हूं मैं, वो एक बार इनके एक नेता एक गाउं में गए, और उन्होंने गाउं में का कि गाउंवालों आओ, मैं तुमारी समस्याएं समाप्त करना चाहता हूं, गाउंवाले ही कठा हो गए, नेता जी ने गाउंवालों से का बताओ, तुमारी दो समस्या हैं बताओ मैं दोनों समस्याओं का यहीं पर समाधान करूंगा तो गाउवालों ने कहा साब हमारी पहली समस्या है कि हमारे यहां कोई हॉस्पिटल नहीं है तो नेता जी ने मोबाइल निकाला कहीं फोन मिलाया और मिला के फोन पर पता नहीं क्या कुछ कहा कि यहां ग होस्पिटल चाहिए गाउंवाले खुश हो गए कि एक मिनट में यहां होस्पिटल आ रहा है अगली समस्या के बारे में उन्हों नेता जी ने गाउंवालों से कहा कि मैंने आपकी पहली समस्या समाब्द कर दी दूसरी समस्या बताओ तो गावाला ने कहा साब इस गाव में कोई भी मुबाइल का निटवर्क ही नहीं है ये है इनके काम करने का तरीका ये है जूट बोलने का तरीका इन्होंने वाइदे किये बड़े बड़े जो दस साल के इनके वाइदे हैं मैं उनके बारे में बात करूंगा वाइदो आटा, चावल, दूद, दही, पनीर, छाच, सब चीज पे GST, अरे ये फिल्मे टेक्स फ्री करने वाले लोग कफन तक पर GST लगा रहे हैं और ये घरीबों की बात करते हैं मैम, मैम, ये सरकार जूट की सरकार है, ये सरकार के जितने दावे हैं सब खोकले हैं आज प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं सबका साथ, सबका विकास, ये कैसा सबका साथ, सबका विकास है, कि मौलाना अजाद नेशनल फिलोशिप आपने बंद कर दी, आपने माइनौर्टी डिपार्टमेंट का बजट घटा दिया आप कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास आप बात करते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हमारी आँखें हात रस से लेकर कठुथुआ से ले करके और देश की जनतर मंतर की सडक वो देख रहे हैं जो हमारी ओलम्पिक पदक लाने वाली बेटियों को पुर्धान मंत्री की चोखट पे अपना मेडल रख देना पड़ रहा है इससे शर्मना क्या हो सकता है मैं कृशी विकासदर जो 2014 में 4.6% थी इस वर्ष गिर कर 1.8% कैसे हो गई क्यों हर दिन 31 किसान आत्मत्या करने को मजबूर है ये सरकार उन पर क्यों बात नहीं करती कीमत तो बहुत बढ़ गई शहरों में धान की लेकिन विदा न हो सकी बेटी किसान की मौका मिला तो लोगों ने कुरसी के वास्ते तस्वीर ही बिगाड़ दी हिंदोस्तान की और आज बड़ी-बड़ी बाते कर रहे है मैं यहाँ पर आप से खड़ा हो करके मैं अंत में इतना कहना चाह रहा हूं कि बित्मंत्री जी ने बजट में ट्रेनों के डिवे को बंदे भारत कोच में बदलने का एक प्रस्ताव रखा अपने भाशन में ठीक है यह सुनने में कानों को बहुत अच्छा लगता है लेकिन मैं यह सरकार ट्रेनों की सुरक्षा के बुनियादी मुद्दों पर एक शब्द नहीं बोलना चाहती बाला सोर हादसे में घायल हुए लोगों की चिता की राख अभी तक ठंडी नहीं हुई है वंदे भारत के वीडियो पोस्ट करने वाली यह सरकार कभी भारत की जन्रल डिब्बों की रेलवे के स्लीपर क्लास डिब्बों की वीडियो अगर पोस्ट करे ट्विटर पे तब समझ में आए बिहार से, इलाबाद से, लखनव से, दिल्ली आने वाली, मुंबई जाने वाली ट्रेने देख लीजे, उनकी हालत देख लीजे तो आपको लगेगा कि ये वही ट्रेने हैं, आज इस्थिती ये है कि ट्रे रेलवे स्टेशन तो छोड़िए रनवे पर खाना खिला रही हैं आपकी प्राइवेट एरलाइन्स, अभी आपने जुर्माना लगाया है, नोटिस दिया है एक एरलाइन्स को, ये इस्थिती आपने करके रख दिया है, ट्रेनों की, एरलाइन्स की, ऐसे में मैं कागजों पर तो आप कितना भी वंदे भारत और बुलेट ट्रेन सरपट दोड़ा लीजे, लेकिन असल में भारत की ट्रेनों की, डिबों की, सवारियों की हालत देखने लायक है, अगर सरकार खुली आँखों से उसे देखना चाहे तो देखे और उनकी इस्तिती सुधारे आज अपने पुरदान मंतरीजी ने अपने भाशन में यांख़़ए हो कि कई बार न्यू मीडिल क्लास की बड़ी चर्चा की, न्यू मीडिल क्लास जनरेट करेंगे, लेकिन मैं तो यहां ख़ड़ा हो करके सरकार से कहना चाहता हूं कि न्यू मीडिल क्लास का जुम्ला जो middle class, उसकी जो रोजमर्रा की जरूरत की चीजें हैं, उस तक पर आपने GST लगा रखी है, आप फिलमे tax free करते हैं, लेकिन students के प्रतियोगी परिक्षाओं के form की fees नहीं माप कर सकते, आपको बाकी जगों पर tax लेना है, हर जगा tax लेना है, middle class से आपका कोई रिष्टा नहीं middle class तो आपसे कह रहा है, कि महबत भाईचारे के दिवाने दिन ही लोटा दो, वो सस्ती दाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो, ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हूँ, हमें ऐसा करो साहब, पुराने दिन ही लोटा दो, वो पुराने दिन जो बहुत किताबों के साथ गल चुके हैं उनके हिस्से अधेर अवस्था तो आई है लेकिन नौकरी और रोजगार नहीं आया हर साल दो करोन नौकरियां देने का दावा करने वाली ये सरकार दस साल में युवाओं को नौकरियां नहीं दे पा रही है 20 करोन नौकरियों का बोज़ है इस सरकार के कंधे पर और 2024 में देश देखेगा कि उन्हीं 20 करोन नौकरियों के बोज़ तले दबकर बैठ जाएगी ये सरकार ये देश देखेगा क्योंकि जिस ओर जमानी चलती है उस ओर जमाना चलता है देश का युवा नाराज है देश का युवा गुसे में है ऐसे में उसकी पीड़ा को इस बजट में कहीं भी आवाज देने की कोशिश नहीं की गई मैं आपके बीच खड़ा हूँ मैं तो बितमंत्री जी का भाशन सुन रहा था यह कहा जा रहा था यह अमरित काल का बजट है यह कौन सा बजट है यह बाद में तैं होगा लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि यह इस सरकार का अंतिम बजट है आखरी बजट है इसके बाद नियाय का बजट पेश होगा जिसकी चर्चा राहुल गांदी जी पूरे देश में कर रहा है नियाय का बजट पेश होगा अगली बार ये इस सरकार का अंतिम बजट है अंतिम बजट है अमरित काल में गरीबों की रोटी और दाल के लिए इस बजट में कोई प्राविधान नहीं है कोई चर्चा नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू